आज हम बनाएंगे बहुत ही tasty restaurant style creamy spaghetti pesto pasta, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे स्पैगेटी तो आपने बहुत तरीके की खाई होगी, पर इस तरह से पेस्टो सॉस के साथ एकदम क्रीमी बनाएंगे। तो पेस्टो सॉस कैसे बनाना है और स्पैगेटी कैसे बॉईल करना है वो मैं आज के वीडियो में शेयर करूंगी, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। क्रीमी Spaghetti Pesto Pasta बनाने के लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम का पैकेट लिया है, जिसमें से हम 6 से 7 लोगों के लिए बना सकते हैं। तो आज मैं इसमें से आधा पैकेट का ही यूज़ करूँगी, जो हम 3 से 4 लोग को सर्व कर सकते हैं। तो देखिए, अब पैकेट को खोल देंगे और बॉईल करेंगे। तो मैंने यहाँ 1 से 1.5 लीटर पानी गर्म करने रख दिया है। अब इसमें 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून ऑयल डाल देंगे और इसमें से आधा पैकेट को हम बॉईल कर लेंगे। तो ये करीब 250 ग्राम जितनी है। और स्पैगेटी बॉईल करने के लिए हो सके उतना ब्रॉड बर्तन का यूज़ करेंगे तो स्पैगेटी अच्छे से बॉईल हो जाएगी। तो मेरे पास जितनी ब्रॉड कढ़ाई थी मैंने उसी का यूज़ किया है। तो देखिए, इस तरह हल्की हल्की सॉफ्ट हो जाएगी तो सारी स्पैगेटी अंदर डीप हो जाएगी। अब इसे हम 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर बॉइल्ड होने देंगे। तब तक हम सब्जियां कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ आज सब्जियां में 3 कलर के कैप्सिकम लिए हैं, जिसे हम इस तरह थोड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे। वैसे आप चाहो तो सब्जियों में broccoli, baby corn, sweet corn और जुकीनी भी ऐड कर सकते हो। तो सब्जियां अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। तो देखिए, यहाँ मैंने 3 कलर के कैप्सिकम को इस तरह मीडियम साइज़ के टुकड़ों में कट कर दिया है और तीनों कलर के कैप्सिकम मिलाकर ये 1 कप जितनी है। अब पेस्टो सॉस बनाने के लिए मैंने यहाँ 25 से 30 बेसिल लीव्स लिए हैं, जो हम मैक्सिकन और इटालियन डिश में यूज़ करते हैं। तो देखिए, इस तरह के बेसिल लीव्स को मैंने 15 से 20 मिनट के लिए एकदम ठंडे पानी में रख दिया था, जिससे पेस्टो सॉस जल्दी से काला नहीं होगा। अब पेस्टो सॉस बनाने के लिए छोटे मिक्सचर बाउल में 10 से 12 काजू के टुकड़े ऐड कर देंगे। तो वैसे तो यहाँ पाइन नट्स यूज़ किया जाता है, पर, पर उसकी जगह आप चाहो तो अखरोट का भी यूज़ कर सकते हो या फिर आधा अखरोट और आधा काजू का भी यूज़ कर सकते हो। अगर वो भी नहीं है तो आप सिंगदाना भी ऐड कर सकते हो। अब इसे हम पहले ग्राइंड कर लेंगे और फिर जो हमने ठंडे पानी में बेसिल लीव्स रखा था वो ऐड करेंगे और 3 से 4 आइस क्यूब ऐड करेंगे, एक हरी मिर्ची ऐड करेंगे। तो यहाँ आप चाहो तो हरी मिर्ची को स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि हम स्पैगेटी बनाने वक्त चिली फ्लेक्स का यूज़ करेंगे तो आप चिली फ्लेक्स ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अब इसमें आधी टीस्पून नमक डालकर ग्राइंड करेंगे। साथ में 2 से 3 टीस्पून ऑलिव ऑयल भी ऐड कर देना था, मैं भूल गई थी तो अब भी ऐड कर रही हूँ। अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए, हमारा पेस्टो सॉस बनकर तैयार है और यहाँ 10 से 12 मिनट में स्पैगेटी भी अच्छे से बॉइल्ड हो चुकी है। तो इस तरह दो उंगली के बीच में प्रेस करके चेक कर लेंगे।
तो हमें ओवर कुक भी नहीं करना है। अब गैस बंद कर देंगे और स्पैगेटी को हम इस तरह की छन्ने में डाल देंगे, जिससे गर्म पानी निकल जाएगा और ऊपर हम थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे और इसे हम साइड में रख देंगे, जिससे एक्स्ट्रा पानी होगा वह सारा निकल जाएगा। अब Spaghetti Pesto Pasta बनाने के लिए पैन में डेढ़ table spoon olive oil add करेंगे। अगर ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हो। और पहले हम तीन कलर के कैप्सिकम ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए हल्का सौते कर लेंगे। तो साथ में आधी टीस्पून नमक ऐड करेंगे, आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स, आधी टीस्पून ऑरिगानो और वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसी स्टेज पर अगर आपने पेस्तो सॉस में ग्रीन चिली ऐड नहीं किया है तो चिली फ्लेक्स एक टीस्पून ऐड करेंगे। अब कैप्सिकम सौते होने के बाद साइड में कर देंगे और इसी पैन में हम एक टीस्पून बटर ऐड करेंगे और बटर मेल्ट हो जाने के बाद इसमें एक टेबलस्पून मैदा ऐड कर देंगे और इसे हम रोस्ट करेंगे। तो मैदे की जगह आप गेहूँ का आटा भी ऐड कर सकते हो। अब इसे हम स्लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। तो हमें क्रीमी Spaghetti Pasta बनाने के लिए थोड़े से मैदा को इस तरह बटर में रोस्ट कर लेना है। अब इसमें एक कप दूध ऐड करेंगे और ज़रूरत के हिसाब से हम बाद में भी दूध ऐड कर सकते हैं। अब सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो कैप्सिकम के साथ में भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। साथ में हम एक चीज़ क्यूब भी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ प्रोसेस चीज़ का ही यूज़ किया है। तो इसे इस तरह ग्रेटर से ग्रेट कर देना है। अगर आप चीज़ ज़्यादा पसंद करते हो तो एक से दो क्यूब का भी ऐड कर सकते हो। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरह थोड़ा सा पकने से ये सॉस थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। अगर ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है तो आप थोड़ा सा दूध ऐड करके कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हो। अब जो हमने पेस्टो सॉस बनाया था वो भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ एक ही पैन में कैप्सिकम को सौते करने के बाद तुरंत हमने क्रीमी सॉस भी बना लिया और पेस्तो सॉस भी ऐड कर दिया है। तो यहाँ कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो वन फोर्थ कप दूध और ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि गाढ़ी हो जाएगी तो स्पैगेटी मिक्स करने से स्पैगेटी एकदम ड्राई हो जाएगी। अब इसमें जो हमने स्पैगेटी बॉईल करके रखी थी वो भी ऐड कर देंगे और हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे। तो ध्यान रखना है कि स्पैगेटी टूटे नहीं और उस हिसाब से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ज़रूरत लगे तो दो चम्मच का यूज़ करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो स्पैगेटी बॉईल करने के बाद ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देना ज़रूरी है, जिससे स्पैगेटी एक दूसरे को चिपकेगी नहीं। अगर आपको डिनर के लिए बनाना है तो स्पैगेटी पहले से बॉईल करके फिर ठंडे पानी में ही रखें तो स्पैगेटी ड्राई भी नहीं होगी और एक दूसरे को चिपकेगी भी नहीं। तो देखिए यहाँ मैंने सब अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब गैस बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार गर्मा गर्म restaurant style creamy spaghetti pesto pasta बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो इसे आप डिनर में एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी।
Thank you so much for watching.